श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको भगवान गणेश जी के उपाय बता रहा हूँ। देखो, साल का सबसे बड़ा दिन होता है Ganesh chaturthi का दिन, जो दस दिन का यह पर्व होता है। कुछ बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। भगवान गणेश जी विघ्नहर्ता हैं। जितनी जल्दी वह विघ्नों को हरते हैं, उतनी जल्दी क्रोधित भी हो जाते हैं। ये बात का आपको ध्यान रखना है। जिस प्रकार से भगवान शिव को बहुत जल्दी क्रोध आता है, उसी प्रकार से भगवान गणेश जी को भी क्रोध आ जाता है। तो विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पर गणेश जी की स्थापना हो, वहाँ पर आसपास सुगंधित वातावरण रखें, वहाँ पर हरियाली रखें, हरे पौधा वगैरह ऐसे लगाते हैं। और साथ ही प्रतिदिन भगवान को पुष्प चढ़ाने, सुबह पुष्प चढ़ाएंगे तो शाम को पुष्प हटा देने हैं और शाम को चढ़ाएंगे तो आपको सुबह वो पुष्प हटा देने हैं। शाम को जो पुष्प चढ़ाएंगे वह दस ग्यारह बजे करीब सारे पुष्प हटा देना, सुबह तक बाट मत देखना, सुबह फिर ताज़ा पुष्प आपको चढ़ाने हैं। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना है। साथ ही भगवान गणेश जी के सामने प्रतिदिन भोग लगाना है। प्रतिदिन के हिसाब से अगला वीडियो डालूंगा, उसमें प्रतिदिन का भोग बताऊंगा कि कौन से दिन किस चीज़ का भोग लगाना है आपको, और उसी प्रकार प्रतिदिन उसको प्रसाद के रूप में खाना भी है। भगवान गणेश जी के सामने केले का फल प्रतिदिन चढ़ा के खाना है। मंत्र जाप करके श्री गणेशाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान गणेश जी सारे विघ्नों को, सारी परेशानियों को हल लेते हैं, सारे कष्टों को दूर कर देते हैं, जो व्यक्ति सच्चे मन से भगवान गणेश जी की पूजा आराधना करते हैं। तो आपको भी यह उपाय करने हैं जो उपाय मैंने आपको बताए हैं। साथ ही प्रतिदिन भगवान गणेश जी को दुर्वादल चढ़ाएंगे, भगवान के सामने दीपक जलाना है, भगवान के सामने थोड़ी देर बैठ करके मंत्रों का जाप करेंगे। अगर घर में गणेश जी स्थापित करें तो वहाँ पर आपको बैठना है और रात को एक दो बजे तक वहाँ पर आप जागरण करते रहें। अगर वहीं सोना है तो ज़्यादा अच्छा है। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है आपको। भगवान गणेश जी आपके सारे विघ्नों को हर देंगे। रात को सोते समय भगवान सामने प्रसाद रख करके सोना है, सुबह वो प्रसाद आपको खाना है। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियाँ जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं इन दिनों में। भगवान गणेश आपके हर प्रकार के दुखों को दूर करेंगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो बहुत बड़े दिन आ रहे हैं भगवान गणेश जी के ये दस दिन, अनंत चतुर्दश तक ये पर्व चलता है, आपके सारे विघ्नों को हर देंगे। पुत्र प्राप्ति होगी, धन प्राप्ति होगी, कारोबार अच्छा चलेगा, पैसा ही पैसा आएगा और हर प्रकार की मनोकामना आपकी पूरी होगी। श्री गणेशाय नमः।